नमस्कार दोस्तो हमारे चैनल पर एक बार फिर आपका स्वागत है आप देख रहे हैं कि आज हम आपको दिखाने वाले हैं कि में इंजन नया आया है और यह पहली सर्विस के लिए हम इसी इंजन के पास बुलाए गए हैं तो पहली सर्विस में क्या क्या करना है क्या क्या देखना है क्या क्या सीखना आए कीतना मूबील ड़ालना है कौन सा मूबील पढ़ना है तो हम आपको यह चांदकारी देंगेillon के आप देख सकते हैं पूरा भी 20-30 घंटे ही चला है पहली फस्ट सर्विस है आप देख सेज़ें सब पूरा फिट है तो इसमें ये भारा सक्ती का आठ एच्पी का एंजन है आप देख रहे हैं कि इसमें हमने पहली सर्विस के लिए क्या क्या किया है तो हम शुरुवात करते हैं ये पहले खोली जी यहां देखिए कैसा क्या है देख देखिए पूरा नया है भी पूरा थोड़ा भी काला नहीं पड़ा है पूरा फिटिंग है तो हम शुरू करते हैं, पहले ओयल इसका निकालते हैं, पर कैसी क्या सफाई क्या करना है, कैसे ओयल डालना है, तो सब हम आपको बताएंगे इसे आप खोल लीजिए, आप ओयल देख सकते हैं, अभी नया ही ओयल साप निकल ला है ओयल को निकल ले दे, और उपर का भी ये वाल टापेड एपड सारे सिस्टम देखने पड़ते हैं, ये भी हम आपको बताएंगे कैसे क्या सेटिंग करना है देख सकते हैं, पूरा मोबिल निकलने को है, तो हम इस प्लेट को खोलेंगे इस प्लेट को खोलना अनेवार है क्योंकि पूरा आयल उस नीचे वाले होल से नहीं निकल पाता है अगर ऐसे आप डालोगे तो बहुत जादा मोबिल खराब हो जाएगा, आधा मोबिल आपका पुराना ही इसमें रह जाता है तो खेक खोलना हमें अनेवार है, अब आप देख सकते हैं अंदर का सिस्टम पूरा कितना अभी मोबिल है, इसमें कितना कैसे सफाई करनी है, इसके अंदर कैसे अभी देख सकते हैं, ओयल सारा बाहर निकल चुका है, अभी इसमें आधा लीटर के आजपस अभी अंदर रह जाता है तो इसे हम अपने हाथों से निकालने का प्रियास करेंगे पूरा ओयल होल से नहीं निकलेगा, आप देख सकते हैं इसमें अभी आपको फूरा फूरा इसमें हलका भीगो भीगो के आपको क्योंकि ऐसे ही आपको सफाई करनी है बिना प्लेट खोले ये साइड प्लेट जो बोलते हैं छेवुल्ट वाली नहीं तो मोबिल आपका अंदर उसमें रह जाएगा ये देखिए तो सफाई अच्छे तरह से करनी क्योंकि नया इंजन है पुराना होता तो तो थोड़ा अंदेखा भी कर सकते हैं तो ये सफाई जरूरी है क्योंकि नीचे ही कचड़ा सारा रह जाता है ओयल तो सारा बाहर निकल आता है कचड़ा कचड़ा सारा जमीन में रह जाता है तो यह हमने यह बोल्ट लगा दिया है अब अंदर का पूरा सिस्टम देख सकते हैं मैंने कितना अच्छा क्लीन किया है कि क्लीन करना ही अच्छा सफाई के लिए वहतर है पूरा मैंने क्लीन करने के बाद देख सकते हैं पूरा फिटिंग है अभी नया है तो कुछ थोड़ा साफ भी है तो हम यह मोबिल ले आए हैं सर्वो इंडिये नायल का साड़े तीन लिटर आप देख सकते हैं मगर इसमें थोड़ा इसका बाड़ी बड़ा है तो इसमें थोड़ा मोबिल ज्यादा पड़ेगा अभी देखिएगा मैं सारा इसमें डालता हूं मैंने इसमें पूरा डाल दिया तब भी हमें कम दिख रहा है तो हमें थोड़ा पुराना भी डाला पड़ इसमें इसका बाडी थोड़ा ज्यादा बड़ा है उपर से भी डाल सकते हो नीचे से भी डाल सकते हो प्लास में कोई दिखक्ण नीचे से डालने से थोड़ा जल्दी किलिए हो जाता है उपर से थोड़ा थोड़ा ये लॉकल बाक्स में डाल दीजिए पूरा पिपिया निचुड़ जाएगी पूरा ये वाल टाइपेड स्प्रिंग सारा कुछ इतना रह जाता है इसे भिगो दीजिए उपर से भी आप डाल सकते हो मगर थोड़ा देर में पहुचता है और नीचे का हमें जल्दी अगर हो तो आप नीचे से डाल के तूरंत पूरा किलियर कर सकते हो अब आप देख सकते हो अभी आईल आपका कम है आपको पहचान बता देता हूँ कि इसमें अभी बेड़ से बहुत ज़्यादा दूरी पे आईल है आपका अब पूरा ये अब मैंने इसमें थोड़ा मैंने डाल लिया है देखिए हलका वेड़ में लगना चाहिए इतना आपका मोबिल गेज रहना चाहिए देखिए हलका नाक के बराबर छुना चाहिए आपका जो वेट वैलेंस है उसके नजदीक मूबिल का लेवल होना चाहिए तब ही आपका पूरा गेज मूबिल होगा यही आप एक पहचान है फिलाल गेज छोटा बड़ा हो सकता है यहां से आप किसी परकार से चूक नहीं सकते हैं तो हम इसे बंद करते हैं फिर आपको इंजन स्टार्ट करके दिखाते हैं क्योंकि इसमें कुछ बंदना नहीं सिर्फ पहली सर्विस थी क्या करना है क्या नहीं वो डीजल फिल्टर बदलना फिलाल हमारे लिए भी ठीक नहीं है क्योंकि अभी नया इंजन है लीकेज होने क चांसे ज़्यादा रहते हैं तो हम उसे नहीं खोलेंगे बस इतना ही हमने ओयल बदलने के लिए पहली सर्विस का सिस्टम था तो हमारा यह साथरा कुछ सेट हो चुका है आप देख सकते हैं अगर वीडियो पसंद आये तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा यह हमारा वाल्टेपर सारा कुछ सिस्टम सही है तो हम इसे हम ठीक मैसे ही सिट यह दे रहे हैं क्योंकि नए एंजिन में ज़्यादा कोई अरजेस्टिंग नहीं करने के चांस है कि दस बीस से तीज घंटे अभी चला है तो अभी इसमें कुछ कमी नहीं है सारा खुष फिट हो चुका है अब हम आपको थोड़ा स्टार्ट करके भी दिखाएंगे किसी परकार की ऐसी समस्या है तो हमारे कमेंट बाक्स में अपनी समस्या का समाधान ले सकते हैं कि देखिए भारा सक्ति का है अब बहुत है तो हम इसे स्टार्ट करवाते हैं फिर हम आपको दिखाते हैं क्या कैसे का क्योंकि हम इंजिन बनाने के बाद स्टार्ट करने के लिए हम आपको जरूर दिखाएंगे अब देख सकते हैं इंजिन आपका स्टार्ट हो चुका है देखिए कितना क्लीन कितना साफ अच्छा चल लाए है पहले हलका हलका धुमा गठों मा रहा था सर्विस के पहले तो इसमें ऑउयल अच्छा पड़ चुका है आप अच्छा ही कॉल किका डाली कोई भी डाले हमारा कहने मतलब नहीं कि सरभों ही डाले मगर अच्छा बढ़िया को ऑउयल डाले तकaremos सी लाइफ मिले तो वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद ऐसे ही प्रकार के वीडियो हम आपको देते रहेंगे अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिये जिएगा धन्यवाद